Hello guys, welcome back to PC wale YouTube channel. And आज के वीडियो में हमारे सामने है chat gpt जो कि इंटीग्रेटेड है बिंग ai में। तो यहाँ पे हम लोग PC रिलेटेड क्वेश्चंस पूछने वाले हैं। मैंने कुछ क्वेश्चंस लिखे हुए हैं अपने फ़ोन में, टेक्निकल क्वेश्चंस भी हैं, फनी क्वेश्चंस भी हैं, मज़ेदार स्पाइसी क्वेश्चंस भी हैं PC रिलेटेड। तो हम आज इस ai का टेस्ट लेंगे कि क्या ये ai आपके PC रिलेटेड क्वेश्चंस का आंसर दे सकती है, नहीं दे सकती है, और क्या हम जैसे यूट्यूबर्स का धंधा चौपट होने वाला है, बिकॉज हम जो आपको PC रिलेटेड एडवाइस देते हैं अगर वही एडवाइस ये भी आपको दे सकता है तो देन चैनल बंद कर लेना चाहिए हमें। तो आज वही टेस्ट होगा, हम लोग इसका टेस्ट लेंगे chat gpt का कि क्या ये ये चीज़ कर सकता है, नहीं कर सकता है, और इसके PC रिलेटेड जो भी आंसर्स होंगे उसको हम जज करेंगे कि कितने सही हैं कितने गलत है। तो काफ़ी मज़ेदार वीडियो होने वाली है, लाइक करो इसको। और अगर तुम चाहते हो कि मैं इसका एक पार्ट टू बनाऊं और तुम्हारे कुछ और क्वेश्चंस हैं जो तुम चाहोगे कि मैं इसमें पूछूं, तो वो भी कमेंट सेक्शन में जो है वो तुम बता सकते हो, और तुम्हारे क्या थॉट्स हैं वो भी जो है वो बताना। तो बढ़ते हैं वीडियो में आगे ना। इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें और chat gpt से पूछे हम PC related questions, important important questions, superclockpcs.in link description में होगा, जाके विंडोज़ की की अगर तुम्हें चाहिए, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की की चाहिए, चीप प्राइजेस में तुमको superclockpc.in पे ही मिलेगी। और मैं बोलता हूँ भैया, तुम जब जब तुम इतने लाखों रुपए, इतने हज़ारों रुपए अपने गेमिंग PC पे खर्च कर सकते हो, तो कम ऑन यार, कुछ कुछ चंद रुपये तुम एक विंडो जेन्युइन नहीं ले सकते, विंडो तुम जेन्युइन नहीं खरीद सकते। Come on, superclockpcs.in बार बार बोलना पड़ेगा क्या गाइस हर वीडियो में यार? कम ऑन यार, तुम तुम हर वीडियो में बुलवाते हो मेरे से। superclockpcs.in एक बार नज़र तो डालो, ठीक है। तो आ, ये है मेरे पास अपने कुछ क्वेश्चंस एंड ये कुछ एफ ए क्यूज़ हैं जो कि बहुत लोग बहुत कॉमनली जो है वो क्वेश्चंस पूछते हैं। तो इन क्वेश्चंस के आंसर हम लोग तो तुम्हें जनरली दे ही देते हैं, ठीक है, बट कई लोग जो हैं वो ओपिनियन कई लोगों का डिफर करता है, एंड इन टाइप के क्वेश्चंस के आंसर जो है वो तुमको भी हो सकता है पता हो, एंड हम लोग तो अपनी वीडियोस एंड लाइव स्ट्रीम में बता ही देते हैं। But let's see AI chat GPT जो बिंग में इंटीग्रेट हुआ है, क्या ये इन क्वेश्चंस का आंसर दे सकता है? क्या ये आपके PC रिलेटेड क्वेरीज को सॉल्व कर सकता है? क्या तुमको हमारे जैसे यूट्यूबर्स की अब ज़रूरत है या नहीं है? क्योंकि अगर ये chat gpt या बिंग में इंटीग्रेटेड ai अगर तुम्हारे इन क्वेश्चंस का सही आंसर दे देता है, ये काइंड ऑफ एक टेस्ट है, सो uh, हम लोग इसको टेस्ट कर रहे हैं। सो अगर ये uh, इन क्वेश्चंस का सिंपल क्वेश्चन है, वैसे तो टेक्निकल नहीं है, टेक्निकल क्वेश्चंस के लिए स्टिल हम लोग जिंदा हैं, बट अगर ये सिंपल क्वेश्चंस का भी आंसर दे देता है तो बहुत सारे <laughs> यूट्यूब चैनल्स का धंधा जो है वो बंद हो सकता है। But let's see let's see. So मैंने कुछ क्वेश्चंस नोट करे हैं एंड ये क्वेश्चंस हम लोग पूछने वाले हैं अपने chat gpt से। एंड मैंने यहाँ पे इसकी जो कन्वर्सेशन स्टाइल है वो बैलेंस रखी है, मैं ज़्यादा प्रिसाइज भी नहीं कर रहा हूँ, ज़्यादा क्रिएटिव भी नहीं कर रहा हूँ। So it is balanced and let's see कितनों का आंसर देता है। सो, पहला क्वेश्चन है, हम लोग इससे ना एक PC बिल्ड सजेस्ट करने को बोलते हैं। तो क्योंकि मोस्ट लोग यहाँ पे बजट गेमर्स हैं, सो लेट्स सी क्या ये आपको एक फिफ्टी थाउजेंड का PC बिल्ड सजेस्ट कर सकता है, नहीं कर सकता, बिकॉज मतलब अस्सी से नब्बे परसेंट लोगों का जो हम लोगों के लिए क्वेश्चन आते हैं ना, वो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं कि भाई पचास हज़ार का PC बिल्ड सजेस्ट कर दो, भाई एक लाख का PC बिल्ड सजेस्ट कर दो, भाई साठ हज़ार का PC बिल्ड सजेस्ट कर दो। तो क्या ये इस टाइप के क्वेश्चंस के आंसर दे सकता है? चेक करते हैं। So can you let's see suggest a Gaming PC build under 50,000 Indian rupees. Let's see. So यहाँ पे मैंने क्वेरी डाल दी है। लेट्स सी, लेट्स सी क्या ये, um, आंसर दे पाता है नहीं दे पाता है। सो इट इज़ सर्चिंग। तो अब ये जो है वो वेब में सर्च करेगा और डेटा और जो भी इसको मिल रहा है जो नहीं मिल रहा है उसको वो करेगा। Sure, here is a gaming PC build under 5000 that you can consider. हाँ, प्रोसेसर इसने राइजन 5 3500 बताया है, बट बाकी कहाँ है? ओके ओके, धीरे धीरे हो रहा है, लोड हो रहा है, बेचारा सोचने में टाइम ले रहा है। ai भी जो है वो अपना दिमाग चलाने में टाइम लेता है। ये PC बिल्ड <laughs> मेरे ख्याल से ये सोच रहा है कि क्या PC बताऊं मैं। ओके, MOTHERBOARD इसने एमएसआई का सजेस्ट किया है। सो ये PC बिल्ड इसने सजेस्ट करा है। तो राइजन 5 3500, पर्सनली मैं, मैं ये CPU सजेस्ट नहीं करूँगा। MOTHERBOARD, MOTHERBOARD ओके है, ओके है। एंड RAM इसने सिर्फ आठ जी बी सजेस्ट करी है, आ, जो कि आज के ज़माने में तो थोड़ा सा यू नो है ना। एंड टू फिफ्टी जी बी की S S D, power supply Corsair की, um, सी वी फोर फिफ्टी और CABINET है N X two ten N tech का। क्या ये पचास हज़ार के अंदर आ जाएगा? आ, हमको देखना पड़ेगा, but not a good PC build, not a good PC build. कई सारी चीज़ें मिसिंग हैं, um, पर पावर सप्लाई अच्छी रिकमेंड करी है कॉर्सेर की। This build should be able to handle most games at ten P T resolution with decent settings. You can check out more details about. Okay, so इसने जो ये अपना डेटा लिया है ना, वो इसने इन वेबसाइट से लिया है नीचे। तो अब इन वेबसाइट्स पे किस टाइप के PC बिल्ड अपलोडेड है I don't know, but let's see. यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है कि what are some other gaming PCs build under 50,000। So देखते हैं क्या कुछ और इसके अंदर है, कुछ और कॉन्फ़िगरेशन जो ये हमें सजेस्ट कर सकता है। सो लेट्स सी। तो ये आंसर देख के तो तुम्हें भी लग गया होगा। Let me zoom in for you. So ये आंसर देख के तो तुम्हें भी अब लग ही रहा होगा कि यू नो chat GPT जो है वो एटलीस्ट तुम्हारे PC बिल्ड्स के लिए तो इतना रिलायबल नहीं है, बिकॉज ये खुद वेबसाइट्स, बाकी जो थर्ड पार्टी वेबसाइट्स हैं उनसे डेटा लेता है, और थर्ड पार्टी वेबसाइट पे किस टाइप के PC बिल्ड्स अपलोडेड हैं वो भगवान जाने। बट थोड़े जनरल क्वेश्चंस पूछने का ट्राई करते हैं, बिकॉज PC बिल्ड के लिए कंपोनेंट सेलेक्ट करना ये थोड़ा ना एक, एक, एक यू नो बहुत नीच क्वेश्चन हो गया, एक बहुत डिटेल क्वेश्चन हो गया, बट थोड़े सिंपल क्वेश्चंस ट्राई करते हैं। सो अपना जो एक मोस्ट, सो अपना एक बड़ा पॉपुलर क्वेश्चन है, इंटेल या AMD? इंटेल और AMD। सो लेट्स सी क्या ये इसका आंसर दे सकता है, नहीं दे सकता है। सो ये है मेरा क्वेश्चन एंड ये दे रहा है answer, which is better Intel और AMD। विच की स्पेलिंग मैंने हक दिया है उसमें, बट नो प्रॉब्लम। सो काफ़ी डिटेल इसने आंसर दिया है। Okay, nice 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 nice. Both Intel and AMD have their own advantages and disadvantages. Okay, सही है, बिल्कुल सही है, 100% सही है। Intel processor are generally better for single threaded application like gaming, while AMD processor are better for multi-threaded application such as video editing and rendering. तो ये स्टेटमेंट अगर ये AMD के 7000 सीरीज या इवन 5000 सीरीज के आने से पहले बोलते तो मैं ज़्यादा मतलब इसको एक्यूरेट मानता, ऑल्दो ये अभी भी एक्यूरेट है, ऐसी बात नहीं है, बट ज़्यादा एक्यूरेट ये तब होता जब AMD के 5000 सीरीज या 7000 सीरीज से पहले ये स्टेटमेंट होती, क्योंकि, क्योंकि 5000 और 7000 सीरीज आने के बाद जो है AMD even gaming में भी आगे आ चुका है, ठीक है, इवन इन गेमिंग। तो बट हाँ, काफ़ी हद तक स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। However this is a generalize, however this is a generalization, however this is a generalization and performance of a processor depends on many factors such as clock speed, number of cores, cache size, etc. बिल्कुल सही बोल रहा है, ठीक है, AI अपने बारे में बता रहा है। In terms of price to performance ratio, AMD processors are generally better at, oh, oh, आगे कुछ स्पाइसी चीजें लिखी है। In terms of price to performance ratio, AMD processors are generally better than Intel processors. AMD also offers more cores and thread at lower prices compared to Intel. Ooh, that hurts, that hurts. Um, because यहाँ पे जो है वो मैं तो यही बोलूँगा कि ये स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट सही है, बट अगेन तुमको ये चीज़ समझनी होगी कि ये जो स्टेटमेंट है ये <laughs> AMD के 7000 की जो सीरीज़ आई है ना उसके बाद से चेंज हो गई है। ऑल्दो AMD स्टिल अच्छा है, बट AMD ने भी अब अपने प्राइस बढ़ा दिए हैं, तो वो जो प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो वाला स्टेटमेंट है ना वो AMD उससे डेविएट कर रहा है, बट स्टिल स्पाइसी चीज़। आगे बढ़ते हैं। That being said, both Intel and AMD make great processor and choice between them depends on specific use case and budget. I hope this helps. Let me know if you have any questions. So yeah, yeah, बहुत बहुत इन्होंने, मैं बोलूँगा डिप्लोमेटिक आंसर दिया है। एंड, एंड ये आंसर्स ना आपके डिपेंड करेंगे। अगर आप सेम क्वेश्चन पूछोगे तो, आ, हो सकता है वो थोड़ा सा कुछ और, आ, क्या कहते हैं डिफरेंट आंसर दे। एंड ऑल्सो ये भी डिपेंड करता है कि मैंने तो बैलेंस्ड वो चूज़ करा था ऊपर पे कम्युनिकेशन स्टाइल, अगर आप उसे थोड़ा चेंज करोगे तो उस, उस बेसिस पे भी ये आंसर्स डिपेंड करेंगे। तो अगेन मैं बोलूँगा भले ही PC बिल्ड पे इसने इतना अच्छा आंसर नहीं दिया, बट जनरल क्वेश्चंस में कि कौन बेटर है, एटलीस्ट एक बंदा अपने एजुकेशन के लिए, um, इसको यूज़ कर सकता है, तो काफ़ी अच्छा, मैं, मैं तो एटलीस्ट काफ़ी अच्छे से आंसर बोलूँगा। अब अपना ज़रा ग्रीन, टीम ग्रीन की भी तरफ देखते हैं। Which is better, Nvidia, sorry Nvidia और AMD। सो इसने फटाफट अपना आंसर जो है वो छाप दिया यहाँ पे, और ये इसका आंसर है कि both Nvidia and AMD make great graphics card and the choice between depends on your specific use case. Again बहुत डिप्लोमेटिक सा आंसर जैसा कि यहाँ पे है ऊपर पे। Nvidia graphics card are generally better for gaming and better driver support, okay okay, while AMD graphics card are generally better for productivity task such as video editing and rendering. <laughs> ये तो चीज़ें उल्टी हो गई। नाउ ये बहुत कंट्रोवर्शियल uh, और मैं बोलूँगा चीज़ chat GPT ने बोल दी है। <laughs> अब इस पे मैं क्या बोलूँ, पर आगे बढ़ते हैं, फिर इसके बाद इस पॉइंट पर आएंगे। In terms of price to performance, AMD graphics card are generally better than Nvidia graphics card. AMD also offers more VRAM at lower prices compared to Nvidia. That is correct, that is correct.
That being said, both AMD and दोनों अच्छे ग्राफिक कार्ड बनाते हैं, आपके बजट पे डिपेंड करता है और you know यही इसने मेंशन करा है। बट बट आपको एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखनी होगी कि नीचे तो इसने चलो सब कुछ सही बोला है, बट ऊपर जो इसने बोला है ना कि AMD cards are better for productivity, I don't know इसने किस बेसिस पे इस स्टेटमेंट को लिया है। आपको एक चीज़ समझनी होगी कि आप टेक्निकली बोथ स्टेटमेंट्स को करेक्ट कर सकते हो। AMD ग्राफिक्स कार्ड को आप बेटर फॉर वीडियो एडिटिंग बोल सकते हो until Radeon 7, until AMD के जो हाई वी RAM वाले GPUs थे, आई थिंक रेडियन 7 के अंदर सोलह जी बी वी RAM दी थी या, या पता नहीं कितनी जी बी इन लोगों ने वी RAM दी थी, बहुत ज़्यादा वी RAM दी थी। तो कुछ ऐसे एप्लीकेशंस हैं वीडियो एडिटिंग के जिसके अंदर ज़्यादा वी RAM मैटर करती है। तो अगर ये पुराना डेटा ले रहा है, अगर ये chat GPT आपका AI पुराने डेटा के बेसिस पे ये आंसर्स दे रहा है, तो हाँ टेक्निकली तुम कह सकते हो कि AMD क्योंकि ज़्यादा वी RAM देता था उस बेसिस पे जो है वो वीडियो एडिटिंग के लिए तुम उसको बेटर कह सकते थे। बट बट अब जो है करंट सिनेरियो में चीज़ें बदल चुकी हैं। कैसे बदल चुकी हैं? AMD गेमिंग के लिए अच्छा है बिकॉज कम प्राइस में अच्छे GPUs तुम्हें दे रहा है, FSR जैसे सॉफ्टवेयर उसके अंदर तुम्हें बिल्ट इन मिलते हैं, और एनवीडिया प्रोडक्टिविटी के लिए ज़्यादा अच्छा है बिकॉज बिकॉज उनके अंदर जो उनके टेंसर कोर्स एंड जो आर टी कोर्स एंड, एंड बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि ब्लेंडर एंड बहुत सारी uh, तुम्हारे अनरियल इंजन एंड बहुत सारे ऐसी एप्लीकेशन है जो उनको यूज़ करना शुरू कर रही है। तो स्टेटमेंट जो है वो तुम दोनों तरफ इसको घुमा फिरा सकते हो डिपेंडिंग ऑन कि तुम किन ग्राफिक्स कार्ड को कंपेयर कर रहे हो, क्या देख रहे हो। बट मैं इसका उल्टा एक्सपेक्ट कर रहा था। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि chat GPT बोलेगा कि AMD गेमिंग में अच्छा है, एनवीडिया एडिटिंग वेडिटिंग में प्रोडक्टिविटी में अच्छा है, बट इसने मुझे सरप्राइज कर दिया। आई मीन आई मीन मैं इसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, तो वेरी सरप्राइजिंग। uh, अब एक बजट गेमर्स के लिए एक सबसे best question, best budget CPU for a gaming PC build, let's see, let us see. So मैं आपको पहले दिखा देता हूँ क्वेश्चन। तो ये रहा क्वेश्चन, लेट्स सी किस तरीके से आंसर देता है। Okay, again diplomatic answer, nice nice. So okay, इसने तीन आ, दिए हैं सजेशंस और ये तीनों जो हैं अलग-अलग साइट से इसने लिए हैं, PC गेमर्स और ग्राफिक्स कार्ड हब और टॉम्स हार्डवेयर, और भी कुछ साइट्स है जिसने जहाँ से इसने डेटा लिया है और उसके बेसिस पे इसने ये तीन प्रोसेसर रिकमेंड करें, जिसके अंदर से मैं सिर्फ थर्ड वाले से एग्री करता हूँ। I five ninety four hundred F मैं इसलिए रिकमेंड नहीं करता because lack of hyper threading. Ryzen three thirty one hundred पुराना हो चुका है। अगेन यस, तुम्हारा बजट बहुत कम है तो यू कैन स्टिल कंसिडर, अगर तुम्हें मिल जाता है तो इसकी तो अवेलेबिलिटी भी अब पता नहीं कहाँ है, बट हाँ I three ten one hundred you can still consider, again you know कर सकते हो कंसिडर, ठीक है। वैसे you know इन तीनों में से तो मैं उस, उस तीसरे ऑप्शन को चुनूंगा, बट um, इतना एक्यूरेट आंसर नहीं है, इतना कुछ अच्छा आंसर नहीं है, बट स्टिल स्टिल ठीक ठाक है एटलीस्ट यू नो। Um, जब तुम इससे ज़्यादा इन डेप्थ कोई क्वेश्चन पूछ रहे हो लाइक बेस्ट बजट CPU इस टाइप का, तो ज़्यादा अच्छा आंसर नहीं दे पा रहा है, बट अगर तुम इसे इन जनरल क्वेश्चन पूछ रहे हो तो काफ़ी इंटरेस्टिंग आंसर दे रहा है। अब पूछते हैं सदी का सबसे महत्वपूर्ण सवाल, हम्म, तो मैं let me first zoom out. How much thermal paste, and I know कि बहुत सारे लोग ये पूछना चाहते थे, uh, is too much. So let's see, let's see chat GPT का इसमें क्या रिस्पॉन्स है। ऑल्दो मैंने, uh, थोड़ा सा टाइपो कर दिया, बट उसने सही समझ लिया। There is no fix amount that you should apply on thermal paste on the general estimation is a tiny bit. Okay, tiny bit, same size as your PP. Just kidding, dislike मत करना please please. Um, which is just enough for one use. You can imagine piece of wheat, ठीक है, and it should be good enough to put on the CPU. Yeah, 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 ठीक है, ठीक है, yeah, good enough. एक गेहूं के दाने जितना छोटा सा, you know, एक dot. But let's see, let's see. मैं यहाँ पे पूछता हूँ कि what happens if I apply too much thermal paste? Okay, okay, so देखते हैं क्या होता है अगर हम कुछ ज़्यादा ही थर्मल पेस्ट लगा लेते हैं, अगर हम आयुष बन जाते हैं तो। Now this is interesting. When you apply too much thermal paste, depending on the quality of paste you have selected, it can actually have opposite effect what you intend. When you apply too much thermal paste, it can act as an insulator. ये कौन सा नशा है भाई? ऐसा कैसे भाई? तुम ज़्यादा लगाओगे तो वो इंसुलेटर बन जाएगा, ऐसा कैसे? एट बेस्ट केस में effect paste. Okay okay okay, this is completely incorrect. This is guys completely incorrect. Um, मैं ये मान सकता हूँ कि वो ओवरफ्लो हो जाएगा साइड साइड में, और अगर अच्छा पेस्ट नहीं है या फिर लिक्विड मेटल जैसा कोई पेस्ट हो तो शॉर्ट सर्किट वगैरह कर सकता है और तुम्हारी चीज़ों को गंदा कर सकता है साइड में, बिकॉज बहुत सारा लगा दोगे तो वो गंदा हो जाएगा। बट नॉन कंडक्टिव वो इंसुलेटर बन जाएगा। This is completely wrong. This is chat GPT. हमारा AI जो है वो अभी यूट्यूबर्स को हटाने लायक जो है स्मार्ट नहीं बना है, ठीक है। तो मेरी, uh, एक जो मेरा ये यूट्यूब वाला धंधा है ये इतनी जल्दी बंद नहीं होने वाला, because this is completely wrong. Disappointed, I am disappointed. चलो आज का ना एक फाइनल क्वेश्चन पूछ लेते हैं, बिकॉज मैं इस एक्चुअली मैंने तो क्वेश्चन दो तीन और बचे हैं मेरे, पर मैं आई थिंक उसको सेकंड पार्ट में इनकॉर्पोरेट करूंगा, बिकॉज um, मेरे हिसाब से वीडियो लंबी बन रही है। बट एक आखिरी क्वेश्चन, ठीक है। तो बहुत सारे लोग इससे यू नो हमेशा गूगल का जो सबसे पहला सर्च क्वेरी होती है एक PC गेमर के लिए, एक बजट गेमर के लिए, वो यही होती है, how to increase F P S for free, ठीक है। तो लेट्स सी क्या जवाब देता है। There are several ways to increase your FPS for free. Here are some of them. ठीक है, तो कई सारे तरीके हैं chat GPT के हिसाब से आपके FPS इंक्रीज करने के। पहला है अपडेट प्लेटफॉर्म्स एंड ड्राइवर्स, बिल्कुल सही, बिकॉज नए नए ड्राइवर्स के साथ जो है एनवीडिया, AMD ये तुमको जो है वो गेम्स के हिसाब से ऑप्टिमाइजेशन देते हैं, तो या that is correct, technically correct है, ठीक है। ऑप्टिमाइज योर गेम सेटिंग्स, गलत नहीं बोल रहा है बंदा, chat GPT गलत नहीं बोल रहा है, सही बोल रहा है। Optimize your game settings, GPU तुम्हारा आर एक्स फाइव सेवेंटी और तुम खेल रहे हो फोर के में, तो भैया कैसे चलेगा? तो अपने हिसाब से हाई लो मीडियम टेक्सचर्स तुम्हें कितने चाहिए, एकदम अल्ट्रा भी नहीं करना बिकॉज एकदम अल्ट्रा में भी तुमको जो है वो अच्छी क्वालिटी नहीं मिलती, मीडियम या हाई पे रखना है, यू नो, तो बहुत सारी चीज़ें तुम्हें अपनी सेटिंग्स ऑप्टिमाइज करनी चाहिए। करेक्ट है, सही बोल रहा है भाई, सही बोल रहा है। ट्वीक और GPU सेटिंग्स, ये भी बिल्कुल सही है। अगर ओवरक्लॉक करना है, अंडरक्लॉक करना है, फैन कर्व सेट करना है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो या ट्वीक। यूज DLSS और अदर इमेज रिकंस्ट्रक्शन टूल। हम्म, तो ये भी टेक्निकली गलत नहीं है, बट जिनका बजट GPU है वो DLSS कैसे यूज़ करेंगे, या फिर जिनका AMD का GPU है वो FSR यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे लिखा तो नहीं है। बट लास्ट जो पॉइंट है वो भी है overclock your CPU and GPU। तो मैं बोलूँगा इसने अच्छा आंसर दिया है मेरे हिसाब से। ये आंसर टेक्निकली सारे पॉइंट सही हैं। ओवरक्लॉक करना तो एक फ्री में परफॉर्मेंस इंक्रीज करने का ऑप्शन है, और GPU तो सारे ही ओवरक्लॉकेबल होते हैं। CPU तो चलो फिर भी तुम कुछ ओवरक्लॉक कर सकते हो कुछ नहीं, बट GPU तो सारे ही ओवरक्लॉकेबल होते हैं। तो yes technically these are correct and and मैं तो सोच रहा था ये इसका कुछ फनी सा आंसर देगा, बट <laughs> टेक्निकली इसने बहुत अच्छा आंसर दिया इस इस, इस क्वेश्चन का। This is actually good good. तो ये काफ़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ था मेरे लिए कि chat GPT से ये सारे क्वेश्चन पूछना। अगर तुम्हारे मन में कुछ और क्वेश्चन है ना जो हमें chat GPT से पूछने चाहिए, बढ़िया बढ़िया, डिस्क्रिप्शन में लिखना, सॉरी डिस्क्रिप्शन कह रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में कैसे लिखो, कमेंट सेक्शन में लिखना, और अपने कुछ क्वेश्चंस बताना जो तुम तुम चाहते हो कि मैं chat GPT से पूछूं और you know देखें हम कि क्या आंसर देता है क्या नहीं देता। तो अपने जो ये तुम्हारे क्वेरीज हैं वो डेफिनेटली पूछना। बाकी तब तक के लिए धन्यवाद, बाय, टेक केयर।